हेलो दोस्तों, welcome to my channel DGTECH. आज मैं आपको बताऊंगा कि cold room का जो है कैलकुलेशन हम danfoss के cool selector tool cool selector two जो सॉफ्टवेयर है उससे कैसे करते हैं। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो ये आपका मेन इंटरफेस है, इसमें आपको कमर्शियल एप्लीकेशन में जाना है, ठीक है। इसमें cold room में जाना है। Then इसमें हमको दो ऑप्शन है, एक मैनुअली और एक विजार्ड। तो हमको ये use wizard to define cold room cold room load करना है, इस पर आपको क्लिक करना है। Then आपका जो भी रूम का जो डायमेंशन है वो आपको यहाँ फिल करना है। तो मैं ले रहा हूँ, मेरा एक रूम है टेन मीटर का, इसका विड्थ है फाइव मीटर और रूम का हाइट है फोर मीटर, ठीक है। ये आपको सिलेक्ट करना है कि ये इनर डायमेंशन है या आउटर डायमेंशन है। मैं इनर डायमेंशन ही ले रहा हूँ, ठीक है। फिर आपको सिलेक्ट करना है रूम सराउंडिंग का टेम्परेचर। तो टेम्परेचर ऑफ सराउंडिंग मैं ले रहा हूँ थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस। आप जहाँ के लिए भी, जो एरिया के लिए भी डिज़ाइन कर रहे हैं उसके लिए उसके जो टेम्परेचर के हिसाब से आप इसको फिल करना है आपको। मैं टेम्परेचर बिलो फ्लोर जो है यहाँ वो 25 डिग्री सेल्सियस ले रहा हूँ। आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप ले सकते हैं। रिलेटिव ह्यूमिडिटी मैं 55% ही रख रहा हूँ। अगर आपको फ्लोर भी इंसुलेटेड करना है तो आप फ्लोर इंसुलेटेड ले सकते हैं, या फिर नहीं करना है तो आप नहीं ले सकते हैं। मैं यहाँ फ्लोर is insulated ले रहा हूँ, ठीक है। Then आपको क्या करना है, नेक्स्ट करना है। इसके बाद आपको प्रोडक्ट सिलेक्ट करना है, गुड्स सिलेक्ट करना है कि आप किसके लिए जो है cold room design कर रहे हैं। तो यह आपको मल्टीपल ऑप्शन है, bakery product, dairy, fish, fish frozen, flowers, fruit, meat, ये सब आपको ऑप्शंस है। आइसक्रीम आप देख सकते हैं, आइसक्रीम हम आज वेजिटेबल के लिए करेंगे, ठीक है। तो मैं वेजिटेबल सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपने जैसे ही वेजिटेबल सेलेक्ट किया तो आपको इनलेट टेम्परेचर ये ऑटोमेटिक दे देगा कि इतने पे हमको इनलेट टेम्परेचर जो है मेंटेन रखना है, ठीक है। अगर आपको क्वांटिटी पर डे पता है तो आप यहाँ से क्वांटिटी जो है रख सकते हैं, जितना भी केजी आपको रखना है उतना रख सकते हैं। या फिर अगर इस सॉफ्टवेयर के हिसाब से हमको देखना है कि ये कितना कैलकुलेट करता है तो वो जो ये ऑप्शन देख रहे हैं आप नीचे, एस्टिमेट मास फ्रॉम रूम, इस पर क्लिक करना है आपको। Percentage of room use for goods, तो जितना भी रूम आप यूज़ कर रहे हैं गुड्स के लिए, सामान के लिए, आपके जो भी प्रोडक्ट रख रहे हैं तो उसका परसेंटेज कितना है रूम के हिसाब से, तो मैं यहाँ फिफ्टी फाइव परसेंट ले रहा हूँ। और percentage of goods change each day, ईच डे तो हम मैं क्या कर रहा हूँ, इसको ईच डे में जो डेली चेंज होता है प्रोडक्ट तो वो सिर्फ टू परसेंट रख रहा हूँ। आपके जो रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप जो भी रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। Then मैं ओके कर रहा हूँ। तो मुझे क्वांटिटी पर डे इसने दे दिया है nine hundred and ninety K G per day, ठीक है ना। Then इसके बाद हमको क्या करना है, नेक्स्ट करना है। इसके बाद हमको रूम कंडीशन मिल गई, टेम्परेचर मेंटेन करना है ज़ीरो पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस पे, रिलेटिव ह्यूमिडिटी नाइन्टी फाइव है और ऑपरेटिंग आवर्स जो है हमारा वो ट्वेल्व पॉइंट सिक्स आवर्स है, ठीक है ना। Then ये जो है हमारा पैनल जो है ये आप जो देख रहे हैं ये आपका इंसुलेशन है, पॉलीयूरेथेन दिया है, हंड्रेड एम एम जो है इसका थिकनेस दिया है। तो हमको इसको आगे देख सकते हैं आप कि हम इसको कैसे चेंज कर सकते हैं इसकी थिकनेस और कंडक्टिविटी, तो इसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। Then आप देख सकते हैं कि ये हमारा रूम का जो भी डायमेंशन है और जो भी हमें डेटा मिला है वो यहाँ आप देख सकते हैं, temperature zero point five, relative humidity ninety five, operating hours twelve point six hours, ठीक है ना। और ये जो भी हमने वेजिटेबल या जो भी गुड्स हमने सिलेक्ट किए वो दिया है इसका। Then इसके बाद क्या करना है हमको, यहाँ देखना है डोर ओपनिंग्स। तो हम अगर डोर जो है रूम का डेली ओपन करते हैं तो रेगुलर आपको सिलेक्ट करना है, या रेयर करते हैं तो रेयर करना है। मैं रेयर कर रहा हूँ। और आपके दूस-, आपके पास दूसरा ऑप्शन है एयर चेंज एक्सचेंज रेट। तो अगर आपको ये time times room volume पर ट्वेंटी फोर आवर्स, ये पर ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए आपका जो है एक्सचेंज कितना हो रहा है एयर, उसके हिसाब से आप रख सकते हैं। मैं यहाँ डोर ओपनिंग के हिसाब से रख रहा हूँ रेयर, ठीक है। Then heat transfer standard panel है और एक ये स्टैंडर्ड जो हमने सिलेक्ट किया है, मैं आपको पहले बताया था, ये हमारा इंसुलेशन है। आपको इसको कस्टम करना है तो आप देख सकते हैं फ्रंट वॉल के लिए हंड्रेड एम एम का थिकनेस है, कंडक्टिविटी है और ये टेम्परेचर है। तो आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं आपको जैसे करना है। मैं स्टैंडर्ड पैनल ले रहा हूँ, ठीक है। Then इस पैनल पे आना है हमको एडिशनल लोड। यहाँ पे लाइट्स इसने ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लिया है 400 वाट। हमको जितना रिक्वायरमेंट है हमारी मीन्स जो भी हमारा लाइट लोड है वो हम यहाँ कंसिडर करते हैं। तो मैं 250 ले रहा हूँ। जनरली हम इसको वन पर स्क्वायर फीट कंसिडर करते हैं, लेकिन मैं यहाँ 250 ले रहा हूँ। और फैंस का लोड जो यहाँ दिया गया है आपके रिक्वायरमेंट के आपसे हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं। नंबर ऑफ पीपल्स जो है मैं क्या कर रहा हूँ, वन आवर पर डे ले रहा हूँ पीपल्स का, ठीक है ना, लोड। तो आपकी रिक्वायरमेंट के आप हिसाब से आप ले सकते हो। और अदर्स लोड आप कंसिडर कर रहे हैं तो यहाँ अदर्स लोड आपको लिखना है। Then defrost, natural जो डीफ्रॉस्ट है यहाँ जो है आपको अनेबल नहीं है क्योंकि ये लो, लोअर टेम्परेचर पे ये वर्क नहीं करता है। तो इलेक्ट्रिक डिफ्रॉस्ट हम यूज़ कर रहे हैं, इसका ये ऑटोमेटिक डेटा दे दिया गया है वो पावर। अब डिफ्रॉस्ट पर डे कितना करना है, तो मैं यहाँ से डिफ्रॉस्ट पर डे वन ही कर रहा हूँ फॉर थर्टी मिनट्स, ठीक है ना। Then हमको नेक्स्ट करना है, ये एशिया जो रीजन है हमको वो ये सिलेक्ट करना है, जो भी रीजन है हमारा हम एशिया सिलेक्ट कर ले रहे हैं। इसमें आपको अगर चेंज करना है तो आप कर सकते हैं या जनरली ये रख सकते हैं। और ये आपका रेफ्रिजरेंट है, जो भी आपको सिलेक्ट करना है आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं R one thirty four A ही रख रहा हूँ। Then हम नेक्स्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं कि हमको ये जो है कूलिंग कैपेसिटी, रिक्वायर्ड कैपेसिटी दे दिया है six point zero two zero kilo watt. तो यह हमारा जो है इसका हीट लोड कैलकुलेट हो चुका है। और ये आप यहाँ पे टोटल लोड देख सकते हैं, ट्रांसमिशन, इनफिल्ट्रेशन लोड कितना है, ice off in in evaporation, light load, people load, fans load, others load and defrost load. तो टोटल हमारा किलोवाट में जो है वैल्यू आ गया है हमारा। इसको हम जो है टन में कन्वर्ट करके मालूम कर सकते हैं कि इसका टन में कन्वर्जन कितना होगा, ठीक है। Then हमको सिलेक्ट करते हैं। तो जो danfoss का सॉफ्टवेयर, जो ये सॉफ्टवेयर है, जो danfoss कंपनी है, ये एवेपोरेटर नहीं बनाती है, इसलिए हमें एवेपोरेटर का जो डेटा है इसने दे दिया है सिलेक्ट करने के लिए, ठीक है ना। एवेपोरेटर का जो डेटा है यहाँ हमें दे दिया है, cooling capacity, dew point temperature और ये डिफरेंट जो है डेटा हमें दे दिया गया। अब हमें क्या करना है, इसका रिपोर्ट बनाना है। रिपोर्ट पे क्लिक करना है हमको। Then हमको यहाँ से क्या करना है, जैसा मैं ले रहा हूँ प्रोजेक्ट नेम DGTECH, ठीक है, जो भी हमें रखना है वो रख सकते हैं। क्रिएटेड बाय दानिश, ये मेरा नाम है। Then हमको जो भी जो इस डेटा में चाहिए, जो आप देख रहे हैं इसमें चाहिए, वो हम यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं क्या कर रहा हूँ, सिर्फ जो मुझे क्या चाहिए इसमें, Power consumption, condenser, cooling capacity of condenser, जो भी डाटा है आपको चाहिए डेटा में, आप यहाँ क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह जो भी डेटा चाहिए आप क्लिक कर सकते हो। यहाँ अपडेट करना है आपको। इसके बाद आपको ये पूरा डेटा मिल जाएगा, इधर जो भी हमने सेलेक्ट किया है, कितनी कैपेसिटी का है वगैरह, ठीक है। तो इस तरह दोस्तों जो है danfoss के जो कूल सिलेक्टर सॉफ्टवेयर है, ये कूल सिलेक्टर आप देख सकते हैं कॉर्नर पे लिखा गया है danfoss का कूल सिलेक्टर टू। इससे आप cold room का डिज़ाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। और अगर इस सॉफ्टवेयर के मुताबिक आपको कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.